नमस्कार दोस्तों तो दोस्तों PU की तरफ से बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। PU ने भी डिसीजन ले लिया है कि यूजी पीजी के एक पॉइंट सत्तर लाख Students Promote किए जाएंगे, इंटरमीडिएट वाले छात्र जो है Promote किए जाएंगे। बड़ी खबर PU की तरफ से निकलकर सामने आ रही है। तो PU के छात्रों के लिए एक बड़ी राहत भरी खबर है। अंत तक ये वीडियो जरूर देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। तो इसमें कहा गया कि PU ने फाइनल ईयर को छोड़ बाकी को दी राहत, यूजी और पीजी के एक पॉइंट सत्तर लाख Students किए Promote। तो जितने पी PU के छात्र हैं जो फाइनल ईयर को छोड़कर जितने भी यूजी पीजी कोर्सेज के इंटरमीडिएट के जितने भी छात्र हैं उनके लिए बड़ी खबर है। तो इसमें कहा जा रहा है कि ग्रेड मार्क्स रीअपियर और फेल Students को लेकर होगी डिस्कशन, यानी कि कमेटी गठित होगी, कमेटी निर्णय करेगी, कमेटी मानक मानदंड तय करेगी छात्रों को किस तरीके से पास करना, किस तरीके से Promote करना, किस तरीके के ग्रेड्स मार्क्स लगाने, रीअपियर या फेल Students का क्या होगा, तो इसको लेकर डिस्कशन होगी। और जो दूसरी बात इसमें कहा जा रही है PU और इसके रीजनल सेंटर में एडमिशन सत्ताईस से ऑनलाइन क्लासें तीन अगस्त से लगी, तो सत्ताईस तारीख से एडमिशन शुरू हो जाएंगे। जो ऑनलाइन क्लासें हैं वो तीन अगस्त से लगेंगी। हालांकि जो अभी जो कॉलेज कैंपस में जो क्लासें लगनी है उसको लेकर जो भी सरकार निर्देश देगी उसी के अनुसार ही आगे निर्णय लिया जाएगा, आगे उस पर अमल किया जाएगा। लेकिन अब जो ऑनलाइन क्लासें लगाए जाने की बात कही जा रही है। तो जो पूरी खबर है वो आपको बता देते हैं। इसमें कहा गया फाइनल यूनिवर्सिटी ने फाइनल ईयर को छोड़कर बाकी सभी Students को अगले सेमेस्टर में Promote करने का फैसला लिया। यूनिवर्सिटी की ओर से दी गई जानकारी के अनुसार न सिर्फ एडमिशन और ऑनलाइन क्लासेस शुरू करने का समय तय किया गया है, बल्कि PU ने क्लियर कर दिया कि सभी इंटरमीडिएट के Students, इंटरमीडिएट सेमेस्टर के Students Promote किए जाने हैं। हालांकि ये प्राइमरी स्तर की घोषणा है, इसमें फिलहाल ग्रेड मार्क्स इत्यादि का आदि का मानदंड तय होना है। ये भी तय होना है कि रीअपियर फेल होने वाले Students का क्या होगा। पंजाब सरकार ने सभी Students को पास करने के लिए जो आदेश जारी किए थे उसमें स्पष्ट कर दिया था कि औसत से कम अंक पाने वाले Students या जो नियम के अनुसार अब तक पास नहीं हो रहे हैं वे इस प्रमोशन पाने वाले Students में नहीं होंगे। फिर इसमें कहा जा रहा है कि पंजाब के सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह ने एग्जिट क्लासेज के लिए भी यही आदेश दिए, यानी सबके लिए पहले आदेश दे दिए गए थे कि चाहे वो फाइनल के इंटरमीडिएट के हो सभी को Promote किया जाएगा। लेकिन जो यूजीसी की जो नई गाइडलाइन आई थी उसके कारण जो है जो एग्जिट यानी कि जो फाइनल वाले हैं, फाइनल सेमेस्टर फाइनल ईयर वाले जो छात्र हैं उनको लेकर जो है मामला अटका हुआ है। PU प्रशासन यह फैसला नहीं कर रहा है। इस डिसीजन से करीब एक पॉइंट सत्तर लाख Students को फायदा होगा, जिसमें से बड़ी संख्या में Students पंजाब स्टेट के हैं। इसमें PU में करीब तीन लाख Students सभी कॉलेजों में और PU कैंपस को मिलाकर हैं। इसमें से एक पॉइंट चालीस लाख Students सिर्फ पंजाब में हैं। हालांकि Students की सही संख्या और लाभ पाने वालों के बारे में इस बारे में बनी कमेटी बनी सब कमेटी ही फैसला करेगी। जो कमेटी बनी है इस बारे में वही फैसला करेगी कितने छात्र हैं, कितने लाभ पाने वाले हैं। यूनिवर्सिटी ने तय किया कि सेमेस्टर के शेड्यूल को डीन ऑफ यूनिवर्सिटी इंस्ट्रक्शन की इजाज़त से बदला जाएगा, यानी कि जो शेड्यूल है उसको बदला जाएगा डीन ऑफ यूनिवर्सिटी के इंस्ट्रक्शन की इजाज़त से, डीन ऑफ यूनिवर्सिटी इंस्ट्रक्शन की इजाज़त से बदला जाएगा। कोविड नाइन्टीन के कारण आ रही दिक्कतों के चलते यह फैसला लिया गया। इसके अनुसार D U I special case में इसमें बदलाव की इजाज़त देंगे। तो यहाँ पर फिर इसके बाद बात हो रही है क्लासेज को लेकर, जो एडमिशन है उसको लेकर। पीजी क्लासेज में एडमिशन का फैसला, जो पोस्ट ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट जो कोर्सेज है उसमें एडमिशन का जो फैसला है, यूनिवर्सिटी एग्जिट यूजी क्लासेज के Students की असेसमेंट के फैसले की बात करेगी, यानी कि जो फाइनल वालों के एग्जाम्स की जो बात हो रही है यूजीसी गाइडलाइन में, जो अभी मामला अटका हुआ है फाइनल वालों का, पीजी वालों का, तो उसकी जब असेसमेंट यानी कि उसका जब ये डिसाइड हो जाएगा कि वो छात्र कैसे पास होंगे, उनके एग्जाम के आधार पर उनको पास किया जाएगा, एग्जाम लिए जाएंगे, या फिर उन छात्रों को इंटरनल असेसमेंट या किसी भी तरीके से जो है पास किया जाएगा। जब भी उनके जो असेसमेंट का जो फैसला कंप्लीट होगा, असेसमेंट का जो फैसला होगा फाइनल ईयर वाले छात्रों के बारे में, जो भी यहाँ पर क्लियर फैसला जब आ जाएगा, उसके बाद जो है पीजी क्लासेज के बारे में यहाँ पर डिसीजन जो है होगा एडमिशन को लेकर। और इसी बारे में आगे बात हो रही है कि जो 25 मेंबर की जो कमेटी बनी नवदीप गोयल की अध्यक्षता में बनी 25 मेंबर की कमेटी ने लगभग सभी मेंबर्स ने यही माना है कि कोविड के लगातार बढ़ते मामलों के बीच ये डिसीजन नहीं हो सकेगा, यानी कि जो यहाँ पर बात हो रही है ये डिसीजन नहीं हो सकते हो सकेगा। और जो कॉलेजों में कैंपस में क्लासेज जो लगेंगी वो सरकार की इजाज़त के बाद लगेंगी, फिलहाल क्लासेज ऑनलाइन लगाई जा रही हैं। तो ये PU के जो छात्र हैं उनके लिए बड़ी अपडेट है, जो इंटरमीडिएट वाले हैं उन सभी को प्रमोट करने का जो है PU ने डिसीजन ले लिया, तो वो छात्र जल्द ही उनको उनके लिए खाका तैयार कर लिया जाएगा, उनके लिए जो यहाँ पर नियम मानदंड तैयार किए जाएंगे कैसे छात्रों को प्रमोट करना है। तो इसके बाद इसमें जो बातें की जाएँ वो एडमिशन को लेकर कही जा रही है कि अकेडमिक कैलेंडर तैयार कर लिया है, एडमिशन जो <coughs> एडमिशन प्रोसेस को लेकर बात हो रही है, एडमिशन कब से कब तक चलेगा, department of evening studies under graduate classes के लिए एडमिशन का प्रोसेस तीन अगस्त को शुरू होगा, आखिरी जो डेट है वो बाईस अगस्त होगी। कमेटी के अप्रूवल के बाद कैलेंडर तैयार किया, कैलेंडर के हिसाब से पहले सेशन के दौरान यूनिवर्सिटी के पाँच के बजाय छः दिन का सप्ताह का जो एडमिशन है वो जल्दी शुरू हो जाएंगे, सत्ताईस से एडमिशन शुरू हो जाएंगे और जो ऑनलाइन क्लासें लगेंगे वो तीन तारीख से लगेंगे। तो ये जो खबर है PU में जितने भी पढ़ने वाले छात्र हैं उनके लिए बड़ी राहत भरी खबर है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कराएं और ट्विटर पर एक ट्वीट किया है उस पर ज़्यादा से ज़्यादा आप Retweet Jrur Karen. लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, सभी छात्र ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ जाएँ। फाइनल ईयर वालों के एग्जाम कैंसिल करने को लेकर, उनके हक की आवाज़ उठाने को लेकर अभी बात हो रही है और कोर्ट में भी केस किया गया और इसको लेकर यूजीसी, सेंट्रल गवर्नमेंट, एमएचआरडी से जवाब मांगा गया। तो जल्दी उस बारे में भी कोई ना कोई कोर्ट का फैसला आने की संभावना है, जल्दी कोई ना कोई और अपडेट देखने को मिल सकती है। सभी छात्र यही चाहते हैं फाइनल के एग्जाम कैंसिल करवाए जाएँ, क्योंकि जिस हिसाब से कोरोना बढ़ रहा है उसको देखते हुए कहीं ना कहीं संक्रमण का खतरा सबको है। तो सभी की जान, सभी का स्वास्थ्य ज़्यादा ज़रूरी है, एग्ज़ाम से ज़्यादा ज़रूरी होना चाहिए। तो सभी के एग्ज़ाम कैंसिल किए जाने, सभी छात्रों को Promote किया जाना चाहिए। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें, comment बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और जो ट्विटर पर हमने कहा कि Retweet Jrur Karen, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें।